महाराष्ट्र में चुनाव आयोग से पार्टी का नाम और निशान निर्धारित होने के बाद पूर्व मंत्री और उद्धव ठाकरे के बेटे आदित्य ठाकरे का बयान सबसे पहले आया। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वह न केवल गर्व से मशाल उठाएंगे, बल्कि महाराष्ट्र के तमाम लोग इसे आवश्यकता समझकर अपने घर में जगह देंगे। शिवसेना का नाम और चुनाव चिन्ह जब्त होने के बाद सोमवार को ही चुनाव आयोग ने ठाकरे गुट और शिंदे गुट को पार्टी का अलग-अलग नाम और निशान निर्धारित किया है। ठाकरे गुट को शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे नाम मिला है। वहीं इस गुट के लिए पार्टी का चुनाव निशान जलती हुई मशाल मिला है। बता दें कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे गुट की शिवसेना को अब नया नाम बाला साहेबाची शिवसेना नाम मिला है। महाराष्ट्र में मंत्री रह चुके आदित्य ठाकरे पार्टी का नाम और निशान निर्धारण के बाद पहली बार मीडिया के सामने आए थे। उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग ने उनकी पार्टी को नया नाम और निशान दे दिया है। अब उनकी पार्टी इसी नाम और निशान के साथ अगले महीने प्रस्तावित अंधेरी उपचुनाव में पूरे दमखम के साथ उतरेगी। इसी उपचुनाव के साथ पार्टी ये साबित करने का प्रयास करेगी कि असली शिवसेना वही है। इसी क्रम में आदित्य ठाकरे ने अपने पिता उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली पूर्ववर्ती सरकार को ईमानदार बताया। उन्होंने कहा कि उद्धव ठाकरे ने मुख्यमंत्री रहते हुए महाराष्ट्र की जनता की सेवा की, सच्चाई और पारदर्शिता के साथ ईमानदार सरकार चलाई। बावजूद उसके उनके विरोधियों ने उस सरकार को बदनाम करने का खूब प्रयास किया, लेकिन सफल नहीं हुए। लेकिन अब उपचुनाव जीत करके पार्टी अपनी इस बात को साबित करने का पूरा प्रयास करेगी। उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग से उनकी पार्टी को मिले नए नाम और नए निशान को लेकर के उत्साह है। चुनाव आयोग से मिली जानकारी के मुताबिक अगले महीने अगले महीने 3 नवंबर को अंधेरी में उपचुनाव होने हैं। इस चुनाव से ठीक पहले शिवसेना में टूट के बाद बने दोनों धड़ों के लिए पार्टी का नाम और निशान निर्धारित कर दिए गए हैं। उद्धव ठाकरे गुट के एक समर्थक भास्कर जाधव ने कहा उन्हें खुशी है कि अब उन्हें 3 नाम एक साथ मिले हैं। अभी तक केवल एक ही नाम शिवसेना का था, लेकिन अब शिवसेना के साथ उद्धव और बाला साहेब का नाम भी शामिल हो गया है। हालांकि नाम भले ही दोनों गुटों में बाला साहेब मिल गया हो, लेकिन शिंदे गुट को चिन्ह अभी तक नहीं मिला है। दरअसल चुनाव आयोग ने धार्मिक अर्थों का हवाला देते हुए शिवसेना के प्रतिद्वंदी गुटों को त्रिशूल और गदा को चुनाव चिन्ह के रूप में आवंटित करने के सुझाव को खारिज कर दिया था। चुनाव आयोग ने एकनाथ शिंदे गुट को बाला साहेबाची शिवसेना नाम आवंटित किया। आयोग ने गुट को नए चुनाव चिन्ह का चयन करने के लिए कहा है। इस पर शिंदे गुट के प्रवक्ता दीपक केसरकर ने कहा, हम सीएम एकनाथ शिंदे के साथ चर्चा करेंगे और चुनाव आयोग के समक्ष प्रस्तुत करने के लिए प्रतीकों का जो अंतिम रूप है वो हम चुनाव आयोग को सौंप देंगे। शिंदे गुट के सचेतक भरत गोगावले ने कहा कि वे हमेशा बाला साहेब का नाम चाहते थे, इसे पाकर के वो बहुत खुश हैं। उन्होंने कहा कि हमारे गुट को अब शिंदे खेमा नहीं बल्कि बाला साहेबाची शिवसेना कहा जाएगा। वहीं उद्धव ठाकरे गुट के वफादार महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री भास्कर जाधव ने कहा, हमें खुशी है कि 3 नाम जो हमारे एक साथ जुड़ रहे हैं उसके मायने अलग रखते हैं। उद्धव जी, बाला साहेब ठाकरे और ठाकरे को एक नए नाम में रखा गया है। शिंदे गुट ने उद्धव ठाकरे के नेतृत्व के खिलाफ बगावत करते हुए दावा किया था कि उनके पास शिवसेना के 55 में से 40 विधायकों और 18 लोकसभा सदस्यों में से 12 का समर्थन प्राप्त है। उद्धव के इस्तीफे के बाद शिंदे ने भाजपा की मदद से सरकार बनाते हुए मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। अब कुल मिलाकर के जो नए चुनाव चिन्ह की रणनीति बन रही, उसमें से हर चुनाव चिन्ह के अपने अपने मायने हैं और इसीलिए शिंदे गुट सबसे ज्यादा उगते हुए सूरज पर फोकस कर रहा है। और जिस तरीके से यहाँ पर वो तीन नाम को जोड़ने की बात कही जा रही है, अब इन तीन नामों के मायने महाराष्ट्र की राजनीति में क्या होगा, क्योंकि एक अपने आप में नया प्रयोग है। महाराष्ट्र की राजनीति में यह पहली बार है कि दो पार्टी एक ही विचारधारा के साथ एक साथ और मिलते जुलते नाम के साथ जाएंगी, बस इन दोनों पार्टियों का चुनाव चिन्ह अलग होगा। दोनों पार्टियों को यहाँ पर जोर आजमाइश करने का मौका देखना है, क्योंकि यहाँ पर हर पार्टी को अपनी ताकत को सिद्ध करना है। अगर यहाँ पर उद्धव ठाकरे अपने नेतृत्व को मजबूत करने के लिए करते हैं तो उनको भी चुनाव हर हाल में जीतना है। इसके अलावा अगर eknathshinde अपने नेतृत्व को मजबूत करना चाहते हैं तो भी अंधेरी पूर्व का चुनाव उनको हर हाल में जीतना है। और इसके अलावा और भी जो चीजें हैं कि जनाधार मजबूत करना है तो भी इसके लिए प्रयास करने हैं। तो सारे घटनाक्रम को अगर आप एक विस्तार से देखें तो एक चीज समझ में आती है कि पूरी उधेड़ बुन सिर्फ राजनीतिक तौर पर नहीं है बल्कि व्यवहारिक तौर पर भी देखना है और सामाजिक स्थितियों को भी मजबूत करना है। और यही कारण है कि eknathshinde बाला साहेब नाम जानते थे, लेकिन जितना सटीक नाम मैंने, जैसा कि पहले भी कहा, तमाम लोग कह रहे हैं, राजनीतिक विश्लेषक भी कह रहे हैं कि जितना सटीक नाम यहाँ पर eknathshinde को मिल गया उतना सटीक नाम बाला साहेब ठाकरे के नाम पर चलने वाली शिवसेना को नहीं मिल पाया। तो बाला साहेब नाम का महत्व कितना होगा, आगे बाला साहेब के नाम की राजनीति कितना ज्यादा महाराष्ट्र में प्रासंगिक होगी और किस तरीके से अपने स्थायी अस्तित्व को मजबूत करेंगे, ये भी देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल इस पूरे घटनाक्रम पर आपकी प्रतिक्रिया बहुत महत्वपूर्ण है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।